बिस्मिल्लाइ रोमा निरहीमा स्लामु अलाइकूम कैसे हैं जी आप सब में उम्मीद करते हूँ आप सब खेरियस से होंगे ये था सुबे का वक्त और मैंने बन गुबी की सब्जी बनाई थी और साथ ने बनाई थी मसाले वाली मिर्ची और इसकी रेसिपी पहले मैं आपसे सेर कर चुकी हूँ इसलिए नहीं सेर कर पाई क्योंकि मुझे सुबे का वक्त बहुत टॉफ था कि मैं वीडियो सूट नहीं कर पाई थी और आज आपसे मैं सेर करूंगी स्वीट सी गुजीया की रेसिपी चलिए जी उसे बनाना स्टार्ट करते है और मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो कर लीजिए और ये मेरे बच्चों को बहुत पसंद है गुजिया पन मैं ऐसा नहीं कि फेस्टिवल पे ही तेहवारों पे ही बनाती हूँ मैं ऐसे ही बच्चों को जब भी याद आ जाती है ना मैं उनको बना देती हूँ और ये मैं उसी तरीके से बनाऊंगी जो मेरे अम्मी बनाया करते थे ना इतनी सौफ्ट और क्रिस्पी अच्छा जी इसके लिए मैंने एक कप के करीब मैदा ले लिया था उसमें चार चम्मच के करीब मेल्टेट गी डाल दिया था और चुटकी भर में सौल्ट डालूँगी अब ये सारी चीजों को मैं लगातार अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि गी और मैदा सब में अच्छे से मिक्स हो जाए और मुझे इसका डो सौफ्ट वाला नहीं बनाना है थोड़ा हाड रखना है क्योंकि मैंने मौन ज्यादा डाला था ना चार चम्मच के करीब मैंने गी लिया था तो इसलिए थोड़ा से हाड रखूँगी मैं इसका डो इसके बाद मैं इसको अच्छे से गूंद लूँगी और डो जैसे ही रेडी हो जाएगा ना मैं इसको 10-15 मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ दोगी धगके कि ताकि डो अच्छे से सौफ्ट हो जाए क्योंकि जब भी हम मैदे को हाड गुनते है ना वो सौफ्ट होई जाता है और माशालला से डो रेडी हो चुका था हाफ ग्लास के करीब पानी इस्तिमाल हुआ था उसमें और मैंने ढखके रख दिया था अब मैं इसकी फेलिंग्स की तैयारी कर लूँगी इसके लिए मैंने पैन में एक चम्मच के करीब घी लिया था और मेरा होम मिल्ट जो मावा था मैंने दूस्ते पका के रखा था ना वो मैंने इसमें डाल दिया है तकरीबं डेड़ सो ग्राम के करीब यह मावा है अब मावे को मैं अच्छे से भुनाई कर लूँगी और इसके साथ ही इसमें डाल दूँगी दो चम्मच के करीब सोजी सोजी आपके पास मोटी वाली या बारिक वाली जो भी हो आप ले सकते हो और दोनों की अच्छे से मैंने भुनाई कर ली थी थोड़ा से कलर भी इसका हलका से चैंज हो गया था फिर गेस की फ्लेम को आफ करके मैंने सारा खोया और सूजी दोनों को निकाल लिया था और इसको ठंडा करने के लिए छोड़ दिया था और उसके बाद मैं ड्राइ नट्स उसको भी मैं फ्राइ कर लोगी पन है आप ट्राइफूट अपने टेस्ट के अकॉड़ी नप ले ली जी मैंने काजू बादाम चिरोंजी और खोपरे की छिन ले ली थी मैंने मैंने इसमें पिस्ते और द्राक्स का इस्तिमाल नहीं किया था पिस्ते मेरे पास थे नहीं और द्राक्स मेरे बच्चों को इतनी पसंद नहीं आती है तो मैंने दो चम्मच के करीब चिरोंजी ले ली थी दो चम्मच के करीब बादाम और दो चम्मच के करीब काजू उनको अच्छे से चौप कर लिया था और थोड़ी सी मैंने हाफ कटोरी के करीब खोपड़े की छीर डाल दे थी अब मैं एक चम्मच के करीब घी डालूँगी और यह सारी चीजों की मीडियम आज पर अच्छे से भुनाई कर लोगी और आखिर मैं गैस की फ्लेम को ओफ करके मैं इसमें खस-कस डालूँगी खस-कस का टेज उसमें बहुत भैटर आता है तो मैं दो चम्मच के करीब इसमें खस-कस डाल दूँगी और गैस की फ्लेम को मैंने आफ कर दिया था नहीं तो खसकस बहुत जल्दी से जलने लगती है फैन वैसे भी गरम था तो उसकी भुनाई भी हो गई थी अब ये सारी चीजों को मैं निकाल लूँगी वही बाउल में जिसमें मैंने मावा निकाला था और ये सारी चीजों को complete ठंडा होने दूगी मैं एकदम से ठंडा होने दूगी जरा भी गरम रहेगा ना तो मैं जो चीनी का पाउडर डालूँगी ना तो फिर वो अपना पानी छोड़ देगा और ये ठंडा हो गया था तो इसमें मैंने दो से तीन चमच के करीब चीनी डाली थी चीनी को मैंने ग्राइंडर जार में पीस लिया था और डाल दिया था मीठा आपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो और उसके बाद मैंने वन टीस्पून पूरा भर के इलाइची का पाउडर डाला था और इसकी खुसबू इतनी अच्छी आ रही थी ना माशाला से अब चाहो तो इसमें केसर भी डाल सकते हो वो भी बड़े मज़े की लगती है अब यह सारी चीजों को मैंने मिक्स करके साइड में रख दिया था और यहाँ डो को मैंने चेक कर लिया था तो डो भी मेरा अच्छे से सेट हो गया था और सौफ्ट भी हो गया था तो मैं एक लुआ ले लूँगे और इसकी एक पतली वाली रोटी बेल लूँगे ज्यादा मोटी वाली नहीं बेलूँगे पतली वाली बेलूँगे और अगर आपके पास कटर है ना तो कटर से ही आप इसे कट कर सकते हो मैंने डिब्बे के धकन से इसको कट लगा लिए लिए यह तो सब के घर में आसानी से मिल जाता है और सेम नाफ से ही मैं सारी रोटियों के कट लगा लूँगी ताकि गुजिया हमें एक सरकी ही मिल जाए और इसमें मैं बीच में सेंटर में फिलिंग्स बर दूँगी और किनार उपे में पानी लगा के इसको फोल्ड कर लोगी आप चाहो तो मावा अगर आपके पास नहीं है पनीर है तो पनीर को भी आप कद्दू करके इसमें डाल सकते हो उसकी भी बड़े मजे की गुजिया लगती है अब यहां पर मैंने इसको फोल्ड कर लिया है आइसके बाद मैं इसके कलीरे बना लूँगी कि बहुत भैटर लगेंगे देखने में तो इतने मजे के लगेंगे ना तो हातों से मैंने इसके कलीरे बना लिये थे बस सेम तरीके की सारी गुजिया मैं रैड़्ी कर लूँगी बहुत महनत से बनाई हैं मैंने मेरे वीडियो को जरूर लाइक, कमेंट, सेर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को भी इसी तरीके से सपोर्ट कीजिए इसके बाद मैंने कडाई में ओईल को गरम करने के लिए रखा तापन और मैंने मेडियम ही रखा है, ज्यादा तेज वाली आँच नहीं रखी थी ताकि अच्छे से क्रिस्पी-क्रिस्पी फ्राइ हो जाए और मैंने गुजिया इसमें डाल दी थी और अलट से, पलट से हुए इसे फ्राइ किया था हल्का सा गोल्डन कलर आ गया था ना, फिर मैंने इसको निकाल दिया था और आप देख सकते हो माशाला से, कितने फूले फूले से गुजिया बन गए हैं ना मेरे अब मैं इसको डिस आउट कर दूँगी, पहले कम्प्लिट लीस का पूरा ओइल जो है ना उसको चान लूँगी कि ओइल बिल्कुल ना रहे नहीं, तो मेरे हस्बंड नहीं खाते हैं अच्छा जी, आपको आखिर मैं तोड के भी दिखा दूँगी, मैं अंदर तिसकी फीलिंग्स भी इतनी बहतर बनी थी आपको मेरे आज की ये रेसिपी, मेरे वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएजी मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं आपको, तो मेरे चैनल को फ्लीज सपोर्ट कीजिए और चलती हूँ जी, फिर मिलूँगी, अपना वहां तक बहुत सारा ख्या लखना जी, दुआउं में याद रखना अल्ला हाफीज